अजोऽपि सन्नव्ययात्मा।
अजोऽपि सन्नव्ययात्मा।
अजोऽपि सन्नव्ययात्मा।
अजोऽपि सन्नव्ययात्मा।
अजोऽपि सन्नव्ययात्मा।
अजोऽपि सन्नव्ययात्मा।
भूतानामीश्वरोऽपि सन्।
भूतानामीश्वरोऽपि सन्।
भूतानामीश्वरोऽपि सन्।
भूतानामीश्वरोऽपि सन्।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय।
सम्भवाम्यात्ममायया।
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 सम्भवाम्यात्ममाभय मायया।
सम्भवाम्यात्ममायया।
सम्भवात् सम्भवाम्यात्ममायया।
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 प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय सम्भवाम्यात्ममायया।
प्रकृतिं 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 स्वमधिष्ठाय सम्भवाम्यात्ममायया।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय सम्भवाम्यात्ममायया।
प्रकृतिं स्वमभिष्ठा प्रकृतिं स्वम
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय सम्भवाम्यात्ममायया।
अजोऽपि सन्नव्ययात्मा भूतानामीश्वरोऽपि सन्।
अजोऽपि सन्नव्यायात्मा भूतानि भूतानामीश्वरोऽपि सन्।
अजोऽपि सन्नव्ययात्मा भूतानामीश्वरोऽपि सन्।
अजोऽपि सन्नव्ययात्मा भूतामीश्वरोऽपि सन्।
भूतानामीश्वरोऽपि सन्।
भूतानामीश्वरोऽपि सन्।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय सम्भवाम्यात्ममायया।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय सम्भवाम्यात्ममायया।
अजः अपि सन् अव्यय आत्मा भूतानाम ईश्वरः अपि सन्। प्रकृतिं स्वाम अधिष्ठाय संभवामि आत्ममायया। भगवान श्री कृष्ण जी कहते हैं कि अर्जुन, अहम, मैं, अजह, अजन्मा और अव्यय आत्मा अविनाशी स्वरूप सन होते हुए अपि भी तथा भूतानाम समस्त प्राणियों का ईश्वर ईश्वर सन होते हुए अपि भी स्वाम अपनी प्रकृतिम प्रकृति को अधिष्ठाय अधीन करके आत्ममायया अपनी योग माया से संभवामि प्रकट होता हूँ। भगवान श्री कृष्ण जी कह रहे कि अर्जुन, देखो, मैं अजन्मा और अविनाशी होते हुए भी, अविनाशी माने कि जिसका कभी नाश न हो और अजन्मा माने जिसका कभी जन्म न हो। तो मैं अजन्मा और अविनाशी होते हुए भी, समस्त प्राणियों का ईश्वर होते हुए भी, यानी सभी प्राणियों के ईश्वर होते हुए भी, अपनी प्रकृति को अधीन करके अपनी योग माया से प्रकट होता हूँ। यदा यदा हि धर्मस्य,
यदा यदा हि धर्मस्य।
यदा यदा हि धर्मस्य,
यदा यदा हि धर्मस्य।
यदा यदा हि धर्मस्य
यदा यदा हि धर्मस्य।
ग्लानिर्भवति भारत।
ग्लानिर्भवति भारत।
ग्लानिर्भवति भारत।
ग्लानिर्भवति भारत।
ग्लानिर्भवति भारत।
ग्लानिर्भवति भारत।
अभ्युत्थानमधर्मस्य।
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 तदात्मानं सृजाम्यहम्।
तदात्मानं सृजाम्यहम्।
तदात्मानं सृजाम्यहम्।
तदात्मानं सृजाम्यहम्।
यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिः भवति भारत अधर्मस्य तदा आत्मानं सृजामि अहम। भगवान श्री कृष्ण जी कह रहे हैं कि भारत, हे भारत अर्जुन, यदा यदा जब जब धर्मस्य धर्म की ग्लानि हानि, अधर्मस्य अधर्म की अभ्युत्थानम वृद्धि भवति होती है, तदा तब तब ही ही अहम मैं आत्मानम अपने रूप को रचता हूँ। अर्थात सृजामि साकार रूप से लोगों के सम्मुख प्रकट होता हूँ। भगवान श्री कृष्ण जी कह रहे हैं कि अर्जुन, जब जब धर्म की हानि होती है और अधर्म की वृद्धि होती है, तभी तब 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 ही मैं अपने स्वरूप को रचता हूँ। अर्थात कहने का मतलब है, साकार रूप से लोगों के सामने प्रकट होता हूँ। परित्राणाय साधूनां
परित्राणाय साधूनां।
परित्राणाय साधूनां
परित्राणाय साधूनां।
परित्राणाय साधूनां
पवित्राण परित्राणाय साधूनां।
विनाशाय च दुष्कृतां
विना विनाशाय च दुष्कृतां।
विनाशाय च दुष्कृतां
विनाशाय च दुष्कृतां।
धर्म संस्थापनार्थाय
धर्मसंस्थापनार्थाय।
धर्म संस्थापनार्थाय
धर्मसंस्थापनार्थाय।
संभवामि युगे युगे
सम्भवामि युगे युगे।
संभवामि युगे युगे।
सम्भवामि युगे युगे।
परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। साधूनां साधु पुरुषों का परित्राणाय उद्धार करने के लिए दुष्कृताम पाप कर्म करने वालों का विनाशाय विनाश करने के लिए च और धर्म संस्थाप, धर्म की अच्छी तरह से धर्म संस्थापनार्थाय धर्म की अच्छी तरह से स्थापना करने के लिए मैं युगे युगे युग युग में संभवामि प्रकट हुआ करता हूँ। भगवान श्री कृष्ण जी कह रहे कि अर्जुन, साधु पुरुषों का उद्धार करने के लिए और पाप कर्म करने वालों का विनाश करने के लिए और धर्म की अच्छी तरह से स्थापना करने के लिए मैं युग युग में प्रकट हुआ करता हूँ। जन्म कर्म च मे दिव्यम।
जन्म कर्म च मे दिव्यं।
जन्म कर्म च मे दिव्यम।
जन्म कर्म च मे दिव्यं।
जन्म कर्म च मे दिव्यम।
जन्म कर्म च मे दिव्यम्।
एवं यो वेत्ति तत्त्वतः।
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 त्यक्त्वा देहं पुनर्जन्म।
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 नैति मामेति सोऽर्जुन।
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 जन्म कर्म च मे दिव्यम एवं यः वेत्ति तत्त्वतः त्यक्त्वा देहं पुनः जन्म न एति माम एति सः अर्जुन। अर्जुन, भगवान श्री कृष्ण जी कह रहे, अर्जुन, हे अर्जुन, मैं मेरे जन्म जन्म च और कर्म कर्म दिव्यम, दिव्य अर्थात निर्मल और अलौकिक हैं। एवं इस प्रकार यह जो मनुष्य तत्वतः तत्व से वेत्ति जान लेता है, सह वह देहम शरीर को त्यक्त्वा त्याग कर पुनः फिर जन्म जन्म को न एति प्राप्त नहीं होता, किंतु माम मुझे ही एति प्राप्त होता है। भगवान श्री कृष्ण जी कह रहे हैं कि अर्जुन, मेरे जन्म और कर्म दिव्य अर्थात निर्मल अलौकिक हैं। जो मनुष्य इस प्रकार तत्व से जान लेता है, मतलब अच्छी प्रकार से जान लेता है, वह शरीर को त्याग कर फिर जन्म को प्राप्त नहीं होता। कहे कि फिर जन्म को नहीं प्राप्त होता, फिर कहाँ जाता है? तो कहे कि वह मुझे ही प्राप्त होता है, कि मेरे में ही लीन हो जाता है।
वीतरागभयक्रोधा।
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 मन्मया मामुपाश्रिताः।
मन्मया मा मन्मया मामुपाश्रिता।
मन्मया मामुपाश्रिताः।
मन्मया मामुपाश्रिताः।
वीतरागभयक्रोधा मन्मया मामुपाश्रिताः।
वीतरागभयक्रोधा मन्मया मामुपाश्रिताः।
वीतरागभयक्रोधा मन्मया मामुपाश्रिताः।
वीतरागभयक्रोधा मन्मया मन्मया मामुपाश्रिताः।
बहवो ज्ञानतपसा पूता मद्भावमागताः।
बहवो ज्ञानतपसा पूता मद्भावमागताः।
बहवो ज्ञानतपसा पूता मद्भावमागता।
बहवो ज्ञानतपसा पूता मात् पूता मद्भाव
पूता मद्भावमागताः।
पूता मद्भावमागताः।
बहवो ज्ञानतपसा पूता मद्भावमागताः।
बहवो ज्ञानतपसा पूता मद्भावमागताः।
वीतरागभयक्रोधा मन्मया मामुपाश्रिताः।
वीतरागभयक्रोधा मन्मया मामुपाश्रिताः।
वीतरागभयक्रोधा मन्मया मामुपाश्रिताः।
वीतरागभयक्रोधा मन्मया मामुपाश्रिताः।
बहवो ज्ञानतपसा पूता मद्भावमागताः।
बहवो ज्ञानतपसा पूता मद्भावमागताः।
बहवो ज्ञानतपसा पूता मद्भावमागताः।
बहवो ज्ञानतपसा पूता मद्भावमागताः।
वीतरागभयक्रोधाः मन्मयाः माम उपाश्रिताः। बहवः ज्ञानतपसा पूताः मद्भावम् आगताः। भगवान श्री कृष्ण जी कह रहे कि अर्जुन, वीतराग, जिनके राग भय भय क्रोध और क्रोध, यानी राग, भय, क्रोध सर्वथा नष्ट हो गए थे। और मनमया, यानी जिन व्यक्तियों के राग, भय, क्रोध सब नष्ट हो गया, फिर क्या हो इसके बाद? मनमया, जो मुझमें अनन्य प्रेम पूर्वक स्थित रहते थे, यानी राग, भय, क्रोध नष्ट हो गया और मेरे में अनन्य प्रेम पूर्वक स्थित रहते थे। ऐसे माँ मेरे उपाश्रिता आश्रित रहने वाले बहवः बहुत से भक्त ज्ञान तपसा ज्ञान रूप तप से पूता पवित्र होकर मद्भावम मेरे स्वरूप को आगताः प्राप्त हो चुके हैं। भगवान श्री कृष्ण जी कह रहे हैं कि अर्जुन, कि बहुत से व्यक्ति, ऐसे बहुत से व्यक्ति हैं कि जिनके राग, भय, क्रोध सब बिल्कुल नष्ट हो गए और फिर इसके बाद वे मेरे में ही अनन्य प्रेम, अनन्य प्रेम का मतलब होता है कि दूसरे किसी से भी प्रेम नहीं, दूसरे किसी से भी लगाव नहीं, केवल मेरे से ही प्रेम। तो अनन्य प्रेम पूर्वक मेरे में ही स्थित रहते थे। ऐसे जो मेरे आश्रित रहने वाले बहुत से भक्त, थोड़े बहुत नहीं, बहुत से भक्त ज्ञान रूप तप से पवित्र होकर मेरे स्वरूप को प्राप्त हो चुके हैं। मतलब ये पूरा कि रिसर्च किया हुआ है। भगवान श्री कृष्ण जी कह रहे हैं कि इसमें संदेह नहीं है कि बहुत से भक्त मेरे स्वरूप को प्राप्त हो चुके हैं। इसलिए यदि आप भी इसी प्रकार से इसमें प्रयास करेंगे तो आप भी मेरे को ही प्राप्त हो जाएंगे। जय श्री कृष्ण।
जय श्री कृष्ण।